पीरिट्स का रेगुलर ना होना और उस दोरान बहुत तेज दर्ट होना आज की जेनरेशन के लिए ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन है इसे शुटकारा पाने के लिए योग आपकी मदद कर सकता है आज मैं आपके लिए इस सेशन में लेकर आए हूँ कुछ ऐसे आसन जो इस प्रॉब्लम से शुटकारा दिलाने में आपकी मदद करेंगे इस प्रॉब्लम को रिकवर कर सके साथ ही इसके साथ उनकी जो ओवर्ल हेल्फ है वह भी इंटूपर सके पहला आसन जो हम करने वाले है वह बद्धपुनासन मैं हमेशा कहते हूँ कि फीमेल्स को बद्धपुनासन को अपने रुपी में जरू शामिल करना चाहिए इसे करने के लिए अपने दोनों तायर के तलगों को इस तरीके से आप एक दूसरे से मिला लें पिंगल्स लॉक करें और अपने पैरों को इस तरह पकड़ ले पोशिश करें कि आपके घुटने जादा से जादा जमीन की और जा सकें अगर नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं अपने कुटनों के लिए तक्या भी लगा सकते हैं लेकिन पोशिश करें कि आपकी बॉड़ी की फ्लिक्सिविलिटी बढ़े तो बिना तक्या के करेंगे तो आपको ज्यादा फायदे मिलेंगे लेकिन हमेशा अपनी बॉड़ी के सुने अगर बहुत तेज दल है तो तक्य यह हो नहीं पा रहा तो इस तरीके से अपने पैरों को नीचे ले जाकर उपपर भी लेकर आ सकते हैं कोशिश करें को फ्लों को जाद से जादा नीचे लेकर जाने के आप चाहें तो इस पोज में थोड़ी दे रेस्पी कर सकते हैं 30 सेकंड होल करना भी ठीक है लेकिन अगर आप जादा कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात है। अगला असन हम करें के वीरासन इसे कड़ने के लिए वजरासन में बैठें उसके बाद अपने जो पैर हैं जो हील से उनको बाहर कर लीजे। आपके घुतने मिलेवे रहेंगे और पीछे सो जो पैर हैं वो सेपरेंगे आपके जो बर्तेक्स हैं वो जमीन को तच करेंगे। इस आसन में कुछ दे डीप रेधिंग कर सकते हैं। कुछ लोगों को इसासन को करने में परिशानी हो सकती है जो लोगों का जो लोग बाड़ी पैट है वो बहुत ज्यादा है धीरे धीरे पुशिश करें ताइम के साथ प्लिक्सिविटी आजाएगा दोस्तों अमीद है कि यूग सेशन अपको पसंदाया होगा और इससे आपको थोड़ी बहुत मतद मिल पाएगी अगर कोई और प्रॉब्लम इसके बारे में आप करना चाहते हैं तो कॉमेंट बॉक्स में लिखे आम ट्राय करेंगी कि इसके लिए एक नए वडियो बनाया जा